आखिर पूरे हिंदुस्तान में ये पेपर इतना वायरल क्यों हो रहा है? आखिर इस पेपर में ऐसी क्या बातें हैं, क्या ऐसे पत्र लिखा गया है जिस कारण से पूरे हिंदुस्तान में ये पेपर को पूरे चर्चित कर दिया गया है। तो आज से पहले मैंने कभी भी इतना इमोशनल वाली वीडियो मैंने नहीं बनाया था, लेकिन आज मुझे बाध्य कर देती है मेरे दोस्त स्टूडेंट्स कि ये वीडियो आपको बनाना ही पड़ेगा। ये वीडियो के माध्यम से ये मैसेज पहुंचाना चाहता हूं हर एक उस पेरेंट्स को जो चाहते हैं कि मेरा बेटा को मैं ट्यूशन कोचिंग भेज रहा हूं और एग्जाम में फेल हो जाते हैं, आखिर पेपर में क्या भरते हैं, पूरे साल भर की तैयारी करने के बाद उस पेपर में वो क्या लिखते हैं जिस कारण से वो फेल हो जाते हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरा बताने वाला हूं। आप सभी को पास भी ये पेपर का कटिंग आया होगा। ये पेपर के अंदर में एक दो नहीं कई लव लेटर लिखा गया है। एक दो पेपर का नहीं बात कर रहा हूं मेरे भाई, एक दो स्टूडेंट्स का नहीं, कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिसने लव लेटर लिखी है। इसी लव लेटर को इस पेपर के माध्यम से यहां बताया गया है। इस तरह से पूरे भारत में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एग्जाम के समय लव लेटर लिखते हैं।
प्योर को
पूरे वीडियो को एकदम अच्छी तरह से देखिए, समझिएगा कितना बेहतर तरीके से हमारे शिक्षा मंत्री ने ये बात को लिखी है। इंटर बोर्ड परीक्षा के दौरान कॉपी में लिखे जाने जवाब दे, जवाब हो रहा वायरल। ये जो बार बार ये जो लव लेटर देख रहे हैं ना, पूरा वायरल हो रही है पूरे भारत में। छात्र ने लिखा, धीरे धीरे होता है प्यार, एक बार पर एक बार हुआ तो जबरदस्त होता है। इस तरह से स्टूडेंट्स अपने कॉपी में लिखते हैं। पता है ये आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स नहीं, साइंस और कॉमर्स वाले का है। आर्ट्स वाले का तो बात ही जुदा है। सोचिए साइंस और कॉमर्स वाले के लव लेटर है। देखिए मैं पूरा पढ़ के सुनाता हूं, इसको ध्यान से देखिएगा मेरे दोस्त, क्या लिखा है इस लव लेटर में। लिखा है क्या है सुनिएगा कि बोर्ड परीक्षा के दौरान छात्रों ने में अक्सर इस बात की चर्चा होती है कि अगर उन्हें प्रश्न का जवाब नहीं आए तो उन्हें कॉपी भर देना चाहिए। यानी स्टूडेंट सोचता है कि अगर मुझे आंसर नहीं पता है, मुझे किसी तरह से खींच खाच के कॉपी भर देना, मुझे नंबर मिल जाएगी। लेकिन वो जमाना भूल जाओ मेरे भाई कि बिना तैयारी किए आप एग्जाम में पास कर पाएंगे, वो जमाना भूल जाइए, ठीक है। ऐसा करने से उन्हें अंक मिल जाते हैं और इस कोशिश में छात्र अक्सर उत्तर पुस्तिका में ऐसी चीजें लिख देते हैं जिन्हें पढ़कर लोग हैरान रह जाते हैं। ऐसे ही कुछ कॉपियां जमुई में सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। हालांकि प्रभात खबर इस वायरल कॉपी को वायरल कॉपी की पुष्टि नहीं करता है। जमुआ के दो केंद्र पर इंटरमीडिएट की कॉपी का मूल्यांकन कार्य किया जा रहा है जो सोमवार को संपन्न हो गया। इस दौरान छात्रों द्वारा आजीबी अजीब गरीब जवाब दिए जाने वाली कॉपी की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इसमें छात्रों ने भौतिक के रूप में यानी फिजिक्स का सवाल, सोचिए फिजिक्स का सवाल, फिजिक्स क्या जरूरत है भाई, जब आप पढ़ नहीं पाएंगे तो लेने की क्या जरूरत है साइंस स्ट्रीम, है ना। भौतिक के सवाल के जवाब में लिखा है कि जिस तरह धीरे धीरे से प्यार होता है बाद में वह जबरदस्त हो जाता है, तो वही एक छात्र ने प्रश्न पत्र के जवाब में अपने पिता की मौत का दर्द बयान किया है। अपने पिता की मौत का दर्द बयान कर रहा है एक स्टूडेंट कहां पे? फाइनल एग्जाम के कॉपी में। उसको पास मिलेगा मेरे भाई, पास मार्क्स मिलेगा इसमें, बताइए आप ही लोग। आगे कहता है कि छात्रों ने लिखा है कि 10 दिन पहले हुए मेरे पिता की मौत की एक, मेरे पिता की मौत की एक छात्रों ने अपनी कॉपी में लिखा है कि, अपने छात्रों में लिखा है कि हेलो सर, मैं ज्योति, सर प्लीज मेरी बातों को समझने की कोशिश कीजिए, मेरा ये बोलना बहुत जरूरी है, मुझे पता है कि आप सबको मेरी बात पर यकीन नहीं होगा, सर मेरे पापा डेथ कर गए हैं, दस दिन हुआ है और मेरी कुछ भी पढ़ाई नहीं हुई है और ऊपर से तबीयत भी ठीक नहीं है, फिर भी एग्जाम देने आई है, प्लीज सर नंबर दे दीजिए, प्लीज सर मेरी कंडीशन बहुत खराब है, मुझे आशा है कि आप समझ लेंगे, समझ लेंगे भाई। पेपर में आप ऐसे सवाल लिखेंगे, क्वेश्चन का आंसर इस तरह से लिखेंगे, क्या आपको पास किया जाएगा? ये लव लेटर, ये तो मैं आपको अभी एक दिखाया हूं। इस तरह से बहुत सारे मेरे दोस्तों टीचर्स कॉपी जब जांच करते हैं ना, तो टीचर्स हंस हंस के दंग रह जाते हैं कि आखिर स्टूडेंट्स कैसे पागलपन कर रहे हैं, क्या कर रहा है। प्यार भरे अंदाज में बताया अंतर, प्यार भरे अंदाज में बताया अंतर। छात्रों ने भौतिक की कॉपी में प्यार का उदाहरण देकर सवाल का जवाब देने की कोशिश की। छात्रों ने ओमीय और अनओमीय तत्व के अंतर में जवाब लिखा कि जिस प्रकार से हम जाते हैं, फिजिक्स का ये सवाल है, ठीक है, जिस प्रकार हम जानते हैं कि प्यार जल्दी नहीं होता, लेकिन होता है तो बहुत जबरदस्त होता है। आप लोग को भी क्या हुआ है तो आप लोग बता दीजिए कमेंट सेक्शन में, अगर हो गया है तो जल्दी से इस राह से निकलकर अपने करियर को संभाले। तो इसे अनओनमी कहते हैं। एक अन्य छात्र ने उत्तर की बजाय यह विश्वास भी दिलाया कि वह मन लगाकर पढ़ाई करेगा। छात्रा ने लिखा है कि जो मेरी कॉपी चेक करेगा प्लीज आप मुझे बहुत अच्छे मार्क्स देंगे, जिससे मैं और साहसी लड़की बनूंगी। आप नहीं जानते कि मेरे सर पे चोट लगने के कारण मैं ठीक से पढ़ नहीं पाई। वायरल तस्वीर प्रभात खबर के पास मौजूद है। प्रभात खबर चाहती है कि ये वायरल ना हो, नहीं तो पेरेंट्स का नाक कट जाएगी। वह नाम नहीं दिया है, इस कारण से मेरे दोस्तों सिर्फ बताया गया है कि ये पूरे हिंदुस्तान पे मैसेज पहुंचाया जाए किस तरह से स्टूडेंट्स ये कॉपी को लिखते हैं फाइनल एग्जाम में। अगर आप लोग भी ऐसे सोच रहे हैं कि मैं पूरा साल भर कुछ नहीं पढ़ूंगा, एग्जाम से पहले गेस पेपर आएगी पढ़ लूंगा और पास हो जाऊंगा, या मैं कुछ ऐसे बातें लिख दूंगा, कुछ अनहोनी बातें लिख दूंगा, मुझे पास कर दिया जाएगा, वो जमाना भूल जाइए मेरे दोस्त। यहाँ पे पूरा डीपली से पढ़ना होगा।